हुलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक टू माई चैनल उम्मीद करती हूं माँ पच्छे होंगे स्वस्थ होंगे दोस्तों मैं भी एक दम से बिल्कुल बढ़िया हूं आप देख सकते हो वैदर काफी ठंड होगी है शिमला में सुभा से बारिश हो रही है कंटीनियो और इतना क्योंकि हाइट पे स्नोफॉल हो रहा है इस करके ना नीचे इधर काफी ठंड होगी आप देख सेकते हो बारिश बहुत ज्यादा तेज लगी है तो ऐसी बारिश मैंना मैंने सोचा कि कुछ बनाती हूं आज आज मैं बनाऊंगी पहड़ी डिश काफी कम लोग शाय से उसको जानते होगे तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं कीचन की तरफ चलते हैं तो इस दिश को बनाने के लिए हमें चाहिए होगी दही मैंने यह पे एक पैक्ट दही ले लिया है अब इसमें थोड़ा सब्सारा मैं पानी आड़ कर लोंगी और अब इसको अच्छी से फेंड जब यह अच्छी से मिक्स हो जाए तो यहां पर मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच लाल मेर्च पाउडर एक चम्मच हल्दी पाउडर एक चम्मच डाला है मैंने इसमें धन्या पाउडर एंड तेश्ट के अकॉर्डिंग नमक थोड़ी सी कसूरी मेथी में ने अहड़ा ले अगर आपे पास हराधनी आये तो उसको जरूर इसमें डाले तो अब मैने यहां पे यह अपे प्रोसेस यह पर हमने करना है बस जब तक यह बॉल नहों जो जाए तब तक घूमाते रहना है अब थोड़ा सा आठा मैने ले लिया है इसपे ऊपर थोड़ा थोड़ा हलका बस दो तीन चुटकी डालनी है इस तरह से एंड इसको अच्छी से मिलाते जाना है अब यहां पर मैंने क्या है यह आटा लेलिया है यह पहली का मैंने गूंद रखा है अब इसमें छोटी छोटी लोईया हमने बनानी है इसको इस तरह से प्रेस करना है और इन लोईयों की यह आर्टा मैंने पहले के घूंद की रखा था तो इजी हो जाता है इस तरह करना आप बार में भी आर्टा गूंद सकते हैं उसमें नमक मिर्च वाइरे डालके इस तरह से भी बना सकते हैं इसे काफी अच्छा टेस्ट आता है और यह सहत के लिए पेट के लिए अच्छा रहता है और थोड़ी सी हरी मिर्च मैंने यहां डाल दी है इसमें प्यास जरूर डाले, प्यास हम आजकल खाते नहीं है, जैसे नवरात्री चले है, तो प्यास से और ज़ादा टेस्ट आ जाता है, प्यास धनिया वगेरे, तो ये देखे हमारी डिश बन के तयार है, बट इसको अब क्या करना है, गर्म गर्म में सर्फ करना है, आप भी इसे एक बार जरूर बनाएं, काफी टेस्टी होती है, खाने के लिए, और सर्दियों में ठंड के डाइम काफी अच्छा लगती है, ये बनाने, इजी भी बनाने, और मैंने अपने लिए प्लीट में निकाल दी है, थोड़ा मैं इस पे डालूंगे उपर से चाट नमक, फ्रेंट जो ये डिश में ने बनाई है, इसे कहते है, खोगडू, तो आप भी अगर आपके साइड भी इस तरह का कुछ बनते है, तो मुझे जरूर कॉमेंट में बताएए, आपके साइड इसे क्या कहते है, अगर आपने ये ट्राइ नहीं किया है, तो आप इसे ट्राइ क कर सकते हैं, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी हूँ, तो लाइक, शेयर, कॉमेंट करना, मत भूना, थैंक्स फॉर वोचिंग गाइस, बबाई